नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक DIABETES कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। स्वागत है आप सबका एक और फूड रिव्यू वीडियो में। और आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं दो सेब का। मैंने दो सेब मेजर करके लिया है जिसका वजन 460 ग्राम के आसपास था, लेकिन उसके बाद उसको मैंने काटा है और काटने के बाद जो इसका वजन आया है 410 ग्राम। तो आप देख सकते हैं ये जो सेब मैंने लिया है दो सेब है, काट के लिया है और इसका वजन है 410 ग्राम। तो आज मैं ये सेब खा के रिव्यू करूंगा, देखूंगा कि इतना खाने के बाद मेरा शुगर लेवल कितना बढ़ता है। साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि क्या आप लोग को इतना सेब खाना चाहिए या खाना चाहिए तो कैसे खाना चाहिए और क्यों नहीं खाना चाहिए और क्यों खाना चाहिए, सब कुछ बताएंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, लास्ट तक ज़रूर देखिए। स्किप करके देखेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, सिर्फ रीडिंग देखने से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने जा रहा है, क्योंकि पूरे वीडियो में मैं कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ और वो इन्फॉर्मेशन आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ना कि ये रीडिंग, क्योंकि रीडिंग तो वेरी कर सकता है, मेरा कुछ रीडिंग आएगा, आपका कुछ और रीडिंग आएगा, लेकिन वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन देता हूँ वो आपका काम ज़रूर आएगा। तो सबसे पहले एक बार टाइम देखते हैं। अभी जो टाइम हो रहा है वो है दस बज के इक्कीस मिनट। दस बज के इक्कीस मिनट मैंने अभी तक कुछ भी नहीं खाया है और ये मेरा फास्टिंग Blood Sugar होगा। एक fasting blood sugar level check कर लेते हैं, देखते हैं मेरा फास्टिंग Blood Sugar आज कितना आता है। एक स्ट्रिप लगाया हमने, ग्लूकोमीटर इज एब्सोल्युटली रेडी। फटाफट से एक प्रिक करते हैं और ये खून आ चुका है और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देखिए 138 है मेरा आज का फास्टिंग और काफ़ी लोग ये कह सकते हैं कि सर आपके फास्टिंग काफ़ी ज़्यादा है। मैं इसको ज़्यादा नहीं मानता क्योंकि ये टाइम इन रेंज में है। टाइम इन रेंज क्या है, 70 से लेके 180। लेकिन अगर आप फिर भी इसको ज़्यादा मानते हैं तो इसका भी एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दे दिया है, क्योंकि मुझे फ़िलहाल इंसुलिन रेजिस्टेंस है, प्री DIABETES है और मैंने आपको एक और वीडियो बना के बताया था कि फास्टिंग शुगर क्यों ज़्यादा होता है, मेरा क्यों फास्टिंग थोड़ा सा हाई रहता है, वो डॉन फिनोमेना की वजह से है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है कि फास्टिंग शुगर क्यों ज़्यादा होता है तो वो वीडियो ज़रूर देखिए, उसमें मैंने डॉन फिनोमेना, सोमियोजी इफेक्ट के बारे में भी एक्सप्लेन किया है। और मेरा जो ये फास्टिंग ज़्यादा आने का कारण है डॉन फिनोमेना, ठीक है। फिलहाल मुझे इंसुलिन रेजिस्टेंस है, प्री DIABETES है, मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ, ना आयुर्वेदिक ना एलोपैथिक। और आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ, 410 ग्राम सेब खाऊंगा और 410 ग्राम सेब खा के फिर आप लोग को बताऊंगा कि मेरा शुगर लेवल 2 घंटे बाद कितना आता है और सेब आपको खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए, इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी देंगे आप लोगों को। तो फ़िलहाल मैं खाता हूँ 410 ग्राम सेब, ये 2 सेब है ठीक है, इसमें आपको तकरीबन 56-57 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिल जाएगा। 56-57 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट इसमें लगभग लगभग ना के बराबर है। इसमें आपको फाइबर 10 ग्राम मिलेगा। इस पूरे प्लेट में फाइबर 10 ग्राम मिल जाएगा। और इस प्लेट का सबसे खास बात यह है कि इतना खाने के बाद भी आपको सिर्फ और सिर्फ 210 208 के आसपास आपको कैलोरीज मिलेंगे। 210 कैलोरीज कुछ भी नहीं है और इतना मैं खा भी पाऊंगा या नहीं मुझे पता नहीं है। खाने की कोशिश करूंगा, लेकिन अगर मैं इतना पूरा खा भी लिया तो मात्र 200 कैलोरीज मिलेंगे। इसमें कुछ कमी भी है, इसमें प्रोटीन की कमी है, फैट की कमी है। तो अगर आपको diaafit diet फॉलो करना है तो diaafit diet में प्रोटीन और फैट साथ में मिला के खाने की एडवाइस हम करते हैं। तो इस पे मैंने एक और वीडियो बनाया है कि सेब को diabetes के मरीज़ कैसे खाए ताकि उनकी शुगर लेवल ना बढ़े। तो वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो वो वीडियो ज़रूर देखिए। ये मैं सिर्फ और सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए कर रहा हूँ और मुझे पता है कि ये फिर भी मैं diaafit diet के अंदर लेके आ जाऊँगा, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट है जो कि 56 ग्राम के आसपास मिलेगा और मेरी जो टारगेट होता है कि 130 140 ग्राम तक रखूं तो मैं बिल्कुल उसमें फिट कर सकता हूं। इसके बाद जो मेरी नेक्स्ट मील होगा उसमें मैं प्रोटीन और फैट से कंपेंसेट कर दूंगा। तो प्रोटीन और फैट से कंपेंसेट कर देंगे तो मेरी पूरे दिन की जो है वो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स पूरा हो जाएगा। लेकिन अगर आपको diabetes है, बहुत ज़्यादा इंसुलिन रेजिस्टेंस है, अगर आप सिर्फ फल खाएंगे तो हो सकता है कि आपका शुगर लेवल बढ़ जाए। किसी का बढ़ जाता है, किसी का नहीं बढ़ता है। तो इसी का एक्सपेरिमेंट आज करेंगे और जो भी रीडिंग आएगा उसका एनालिसिस करेंगे, रिव्यू करेंगे और आप लोग को बताएंगे कि अगर मेरा शुगर लेवल बढ़ा है तो क्यों बढ़ा है और नहीं बढ़ा है तो क्यों नहीं बढ़ा है। ठीक है, तो फिलहाल तो मैं ये 410 ग्राम सेब खाता हूँ और उसके बाद मैं मिलूंगा आप लोगों से फिर से। तो दोस्तों 410 ग्राम सेब मैंने खा लिया, दो सेब था इसमें। सच बताओ बहुत मुश्किल से खाया है और मुझे समझ में नहीं आता और मुझे समझ में नहीं आता है कि जो लोग 12 बजे तक सिर्फ फल खाते हैं अपने वज़न के हिसाब से, जितना भी उनका वज़न है, मान लीजिए किसी का 80 किलो है तो वो इंटू टेन करके खाते हैं, यानी कि 800 ग्राम फल खाता है 12 बजे तक। मुझे समझ में नहीं आता कैसे खाता है। हैट्स ऑफ टू देम भाई, हैट्स ऑफ टू देम जो लोग भी ये काम कर रहे हैं, जो लोग 12 बजे तक सिर्फ फल खाते हैं अपने वजन के हिसाब से मल्टीप्लाई करके 10। मैं तो नहीं खा पा रहा था, लेकिन क्योंकि मुझे एक्सपेरिमेंट करना था, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं खाता हूँ, ना मैं अपने किसी पेशेंट को एडवाइस करता हूँ। लेकिन 400 ग्राम क्या फल खा सकते हैं? बिल्कुल खा सकते हैं, क्योंकि 400 ग्राम फल में मात्र 200 कैलोरीज मिलता है। तो अगर आप वेट लॉस जर्नी में हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये। 400 ग्राम बिल्कुल खाइए, लेकिन एक बार में मत खाइए, ठीक है। और खाएंगे तो इसके साथ प्रोटीन और फैट मिला के ज़रूर खाइए, लेकिन 400 ग्राम तो मेरे से नहीं खाया गया, तो पता नहीं जो लोग 800, 900, 1 किलो फल एक बार में खाते हैं तो कैसे खाते हैं, बिल्कुल मुझे समझ में नहीं आता। Anyway hats off to them जो लोग भी कर रहे हैं, 12 बजे तक सिर्फ फल खाता है। 2 घंटे बाद मैं अपनी शुगर लेवल फिर से चेक करूंगा। अभी एक बार आपको टाइम दिखा देते हैं। फिलहाल जो टाइम हो रहा है वो है दस बज के पैंतीस मिनट, ठीक है, दस बज के पैंतीस मिनट। तो ग्यारह बारह बज के पैंतीस मिनट पे मैं अपनी शुगर लेवल फिर से चेक करूंगा और आप लोग को बताऊंगा कि इसका एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, क्या ऐसे आपको खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, सारे डिटेल में डिस्कशन करेंगे 2 घंटे बाद।
Two hours later.
तो दोस्तों एग्जैक्टली 2 घंटा हो चुका है मुझे 410 ग्राम सेब खाए हुए। 410 ग्राम यानी कि 2 सेब मैंने खाया है, इसके अलावा और मैंने कुछ भी नहीं खाया है। और एग्जैक्टली 2 घंटा हो चुका है। एक बार सबसे पहले आपको टाइम दिखा देते हैं, जो अभी टाइम हो गया है बारह बज के पैंतीस मिनट, ठीक है, बारह बज के पैंतीस मिनट ये देख लीजिए। तो बारह बज के पैंतीस मिनट हो चुका है और ये जो मेरा रीडिंग होगा ये मेरा पीपी रीडिंग होगा। मैंने 410 ग्राम सेब खाया था और देखते हैं कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है। 2 सेब खाया था मैंने और ये ग्लूकोमीटर रेडी है, फटाफट से एक प्रिक करते हैं। ये खून आ गया और ये काउंटडाउन शुरू। तो अभी आप देखिए 144 है, 144, ठीक है। अब ये 144 क्यों आया है, उतना ज़्यादा भी नहीं है, उतना कम भी नहीं है। तो अभी मैं आपको इसकी, अ, रीडिंग की, अ, बताता हूँ कि 144 क्यों आया। 144 वैसे बिल्कुल नॉर्मल रेंज में है, लेकिन मेरा शुगर लेवल नहीं बढ़ा है। काफ़ी लोग ये सोच सकते थे कि अगर इतना सेब खाएंगे तो शुगर लेवल तो 200-300 चला जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं है। इसके दो कारण हैं। पहला कारण है कि मुझे DIABETES नहीं है, मुझे सिर्फ और सिर्फ इंसुलिन रेजिस्टेंस है। इंसुलिन रेजिस्टेंस अगर नहीं होता तो ये 144 भी नहीं आता, तो ये 110, 120 आता। एक नॉर्मल इंसान चाहे कितना भी खा ले, उसकी शुगर लेवल 120 130 के ऊपर नहीं जाता। ये हो गया पहला। दूसरी चीज़, हो सकता है कि ये ग्लूकोमीटर जो है ये वेरिएशन होती है, 10-15 पॉइंट वेरिएशन होता है, तो हो सकता है कि ये ग्लूकोमीटर भी थोड़ा सा ज़्यादा बता रहा हो, 120 130 हो सकता है मेरी एक्चुअल रीडिंग हो। ठीक है, तो ये 144 है। अभी मैं थोड़ा देर में ही एक दूसरे हाथ से भी अपनी शुगर लेवल चेक करके देखूंगा कि 144 ही आता है या कम आता है या ज़्यादा आता है। लेफ्ट हैंड से भी अभी थोड़ा देर में करके देख लेंगे। तो बेसिकली आपको क्या करना है कि आपको कार्बोहाइड्रेट एक साथ नहीं खाना है इतना ज़्यादा। अगर आप एक साथ में इतना ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खा लेंगे तो आपकी शुगर लेवल 200-300 भी जा सकती है। किसी किसी का नहीं जाता है। रीज़न ये है कि इसमें फ्रुक्टोज ज़्यादा होता है, फ्रुक्टोज को डाइजेस्ट होने में समय लगता है, फाइबर भी है इसमें, और फ्रुक्टोज को कन्वर्ट होने में ग्लूकोज में कई बार काफ़ी समय लगता है, तो हो सकता है कि आपकी शुगर लेवल उतना ना बढ़े। तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। तो एक रीडिंग मैं लेफ्ट हैंड से भी लेके देखता हूँ कि कितना आता है। ठीक है, एक और स्ट्रिप लगाते हैं, 144 आया है और देखते हैं कि लेफ्ट हैंड से कितना आता है। और ज़्यादा टाइम डिफरेंस नहीं हुआ है, अभी आप देख लीजिए। ठीक है, टाइम एक बार फिर से दिखा देते हैं, 2-3 मिनट का ही फ़र्क है, बारह बज के अड़तीस मिनट है, तो 2-3 मिनट का ही फ़र्क है। तो ग्लूकोमीटर बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, फिर से मैंने स्ट्रिप चेंज कर दिया और एक और प्रिक मैं लेफ़्ट हैंड से करूँगा। ठीक है, ये मैंने लेफ़्ट हैंड से एक और प्रिक किया है और अभी देखते हैं कि लेफ़्ट हैंड से मेरा शुगर लेवल कितना आता है। तो आप देखिए 149, लेफ्ट हैंड से 149, राइट हैंड से 144, यानी कि 2 3 4 पॉइंट का डिफरेंस है। तो ठीक है, ये ग्लूकोमीटर मेरा बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 149 आया है और ये क्यों आया है? क्योंकि मैंने सिर्फ और सिर्फ 410 ग्राम Apple खाया था, सेब खाया था, इसमें मैंने कोई प्रोटीन और फैट नहीं। तो यही सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है इस मील का। अगर आप सिर्फ और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट खाएंगे तो आपकी शुगर लेवल थोड़ी सी बढ़ सकती है। मेरा ज़्यादा नहीं बढ़ा है, आपका हो सकता है कि 200-300 तक चला जाए। लेकिन हैट्स ऑफ उन लोगों को जो लोग एक एक किलो तक फल खा लेते हैं 12 बजे तक, हैट्स ऑफ, क्योंकि मेरे से बिल्कुल भी खाया नहीं जा रहा था, ज़बरदस्ती मैंने खाया। और इतना तो मैं कभी भी नहीं खाता हूँ, 2 सेब मैं कभी भी एक साथ नहीं खाता और खाता भी हूँ तो मैं 100, 150 ग्राम, 200 ग्राम से ज़्यादा मैक्सिमम मैं खाता हूँ, उससे ज़्यादा नहीं खाता। और क्योंकि मैंने 410 ग्राम खाया तो मेरी शुगर लेवल थोड़ी सी बढ़ी हुई आई है। तो आप लोग को एक चीज़ ध्यान रखना है कि ज़्यादा कुछ भी नहीं खाना। मैं हमेशा लोगों को ये कहता हूँ कि poison in small amount acts like medicine and medicine in large amount acts like poison. तो अगर आप सेब भी ज़्यादा खाएंगे आपकी शुगर लेवल बढ़ सकता है, आपको दिक्कत हो सकती है। तो सेब को हमेशा प्रोटीन और फैट के साथ मिला के खाइए। सेब ज़रूर खाइए क्योंकि इसमें फाइबर होता है, कैलोरीज बहुत कम होता है सेब बिल्कुल खा सकते हैं, वेट लॉस में आपका मदद करेगा। सेब में क्यूअरसिटिन होता है जो कि एक पॉलीफिनॉल है, एंटीऑक्सीडेंट है और ये इंसुलिन रेजिस्टेंस को दूर करने में भी काफ़ी हेल्प कर सकता है। आपके और भी बहुत सारे इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन को काफ़ी हद तक कम करता है, तो आपकी शुगर लेवल उतना नहीं बढ़ाएगा। लेकिन अगर आप 400 ग्राम सेब भी खाना चाहते हैं तो खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तब हो जाती है जब आप 400 ग्राम सेब के साथ और ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, चार रोटी खा लेते हैं या कुछ और खा लेते हैं जिसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा है और प्रोटीन और फैट नहीं खाते हैं, तब जाके ये जो कार्बोहाइड्रेट आपने खाया, जो फ्रुक्टोज है इस सेब में, वो जाके कन्वर्ट हो जाता है फैट में, फैटी लीवर आपको कराता है। तो फैटी लीवर बेसिकली फ्रुक्टोज के कारण क्यों होता है वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप सेब खाते हैं तो वो फ्रुक्टोज होता है और फ्रुक्टोज लीवर में जाके सेव होता है, कन्वर्ट होता है। ग्लूकोज में कन्वर्ट होने में समय लगता है, लेकिन अगर आप कुछ और रोटी खा लेंगे, ग्लूकोज खा लेंगे, तो बॉडी आपका सबसे पहले वो यूटिलाइज कर लेता है और ये जो फ्रुक्टोज आप खाते हैं तो उसको लीवर में सेव करके रख लेता है और इसलिए काफ़ी लोगों को फैटी लीवर की शिकायत होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि सेब भी खाए और फैटी लीवर भी ना हो तो आपको रोटी, चावल ये कम करना पड़ेगा, कार्बोहाइड्रेट कम करना पड़ेगा। एक्सेस कार्बोहाइड्रेट अगर आप खाएंगे दूसरे तरीके से और कार्बोहाइड्रेट अगर आप लेते रहेंगे तो आपको फैटी लीवर होगा। और साथ ही साथ अगर आप प्रोटीन को और फैट को शामिल नहीं करेंगे तो फिर आपको फैटी लीवर भी होगा और फ्यूचर में और इंसुलिन रेजिस्टेंस होगा और DIABETES होगा और DIABETES को रिवर्स करना भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो अब कंक्लूजन में ये है कि क्या सेब खाना चाहिए? बिल्कुल खाना चाहिए। हर DIABETES के मरीज़ सेब खा सकते हैं क्योंकि इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम होता है, तो ग्लाइसेमिक लोड भी उतना ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन क्वांटिफाई करके आपको खाना पड़ेगा। 200 ग्राम से ज़्यादा आप लोग मत खाइए। अगर आपको DIABETES है 200 ग्राम से ज़्यादा मत खाइए। और जो लोग भी बहुत ज़्यादा फल खाते हैं, शुरू में उनकी जो शुगर लेवल है कम इसलिए आ जाता है क्योंकि वो बाकी चीज़ नहीं खाते हैं, बेसिकली वो फल और सब्जी, कच्चा सब्जी ही खाते हैं, तो उनकी शुगर लेवल थोड़ा सा कम रहता है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ हो जाती है कि वो बहुत ज़्यादा वीक फील हो जाते हैं, छः सात महीने आठ महीने बाद वीकनेस हो जाती है, मसल वेस्ट हो जाता है, कमज़ोर हो जाते हैं, दुबला पतला हो जाता है, क्योंकि ये एक कैलोरी रेस्ट्रिक्टेड डाइट हो जाता है। क्योंकि आपने देखा कि मैंने 410 ग्राम सेब खाया तो इसमें बहुत कम कैलोरीज है, 210 कैलोरीज के आसपास है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा कैलोरी रेस्ट्रिक्टेड डाइट में रहेंगे तो फ्यूचर में आपको बहुत प्रॉब्लम होगा, आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाएगी, आपको इन्फेक्शन ज़्यादा होगा, आपका मसल वेस्ट हो जाएगा, आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस और बढ़ जाएगी और DIABETES को भी आप रिवर्स नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए सेब खाना है तो हमेशा क्वांटिफाई करके खाइए। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि बाकी लोगों को भी पता चल सके कि सेब कितना खाना है, क्या DIABETES के मरीज़ सेब खा सकते हैं, नहीं खा सकते। इस वीडियो को देखने के बाद उनको सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देख लिया और अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से एक लाइक कर दीजिए, इससे मुझे थोड़ा सा और मोटिवेशन मिलता है इस तरह के वीडियोस बनाने का। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।